दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए इसके बारे में आज सारी जानकरी आपको देने जारह हों तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि रेजिस्टर बनते कैसे हैं, रेजिस्टर कापियां कैसे बनती हैं, कौन-कौन सी मशीन चाहिए, उसके बाद मैं बताओंगा उन मशीनों के rate क्या है, कितने की मशीन है, और उसके बाद मैं आपको phone number दूँगा, सारा खर्चा बता के मैं आपको phone number दूँगा, उनका जो ये machines और ये raw material जितना भी आता है, रेजिस्टर कोपियां बनाने के लिए, ये सब आपको provide कराएंगे, उन सभी के phone number भी मैं आपको दूँगा, देखिए, notebook ये किताबे बनाने के लिए, सबसे पहले आपको raw material खरीदना पड़ता है, raw material की जो कीमत है, वो मैं आपको बता देता ये आपको जिससे आप machine लेंगे, वो ही आपको सारा raw material प्रोवाइड करा देगा, अब इसके बाद में शुरू करते हैं किस तरीके से notebook बनती है, कौन कौन सी machine चाहिए, देखिए, notebook बनाने के लिए आपको सबसे पहले white paper को गत्ते के अंदर डालना है, जिस तरीके से आप द जिस तरह से आप देख सकते हैं इसमें pin लगाई जाती है, ये machine है, इसका इस्तेमाल किया जाता है, और ये pin लगाने के लिए machine का इस्तेमाल होता है, ये machine कही तरह की आती है, कुछ सस्ती आती है, कुछ महेंगी आती है, वो उसी हिसाब से काम करती है, जैसे उनका rate होता है, अब आप देख सकते हैं इसमें पिन लग चुकी है पिन लग चुकी है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्युक्त में के विज़ जया है इतना काम को मशीन इससे क्या होता है इससे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता है बिलकुल जो नीचे की से तरफ आप देख पाएंगे यहां पे बिलकुल इकसार कर दिया जाता है प्लेन तो इस मशीन का इस्तेमाल होता है जिसमें नीचे रोलर होते हैं इससे इकसार किया जाता है इस तरीके से इसमें किताबी यह जो डाल के सारी अब इसके बाद में जो चीज शुरू होती है वो होगी इसके बाद में कटिंग की पहले आप देख लीजिए ध्यान से किस तरीके से इसे रोलर में डाल के थोड़ी दिर रखा जा रहा है ताकि यह नीचे से बिलकुल इकसार हो जाए अब आप देख सकते हैं यह बिलकुल इकसार हो चुकी है नीचे से सारी नोट्बुक को गठा डाला गया इसके अंदर है तो यहां पर देखे बिलकुल इकसार हो चुकी है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह अब आती है बात यहां पे अब देख सकते हैं यह दूसरी वही मशीन है उसकी जो पिछली साइड है यह बड़ी मशीन है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली साइड है उस पे अब इसे ले जाया जाएगा सारी किताबों को और यहां पे इन किताबों की कटिंग होगी जो raw material था वो तो जुका तो आगया हमने सिर्फ इसमें पिंग लगाया है कागरे डाला है और अपना इसकी कटिंग कर देंगे हम और हमारा register बनके तैयार हो जाएगा तो देखते रहे हैं इस वीडियो को तो यहां पे आप देख सकते हैं किस तरीके से इकसार करके पहले इन्हें अंदर रखा गया यहां पे इनकी cutting शुरू होगी तो यह आप देख सकते हैं इन्होंने इस तरीके से इसे बिलकुल एकसार तरीके से रख लिया है अब यह इन्हें इस मशीन के अंदर डालेंगे और उपर एक blade होगा बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है वो जो एक बार में इसे काट देगा सारी की सारी किताबों को तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से इन्हें निकाल के रख लेएं अभी आप देखिए अब इस तरीके से इन्हें रखा गया बिलकुल एकसार करके यह इन्होंने यह देखिए यह blade चल गया यह आप देख सकते हैं पूरा बारी blade होता है थाकि एकसार एक बार में काटों तेущように और हमारी किताबी जो है कटके तयार हो चुके हैं आप देख सकते हैं ये काम हमारा हो गया complete हमारा register जो है बिलकुल बन के तयार हो चुका है अब यह में कुछ नहीं चाहिए डारेक्ट हमें इसे बेचना है और कुछ नहीं करना register बिलकुल बन के तयार हो चुका है तो अब इसे थोड़ा सा ये इकसार करेगा जो फाल्टू की जगा जहां भी होगी उसे यह सई से प्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं यह फिट से वही करवा है यह देखें फाल्टू का सब कट हो गया बिलकुल और हमारा रेजिटर बनके बिलकुल तैयार हो चुका है आप भी अब इतने शुरू करना चाहते हैं तो कंपनी का कॉंटाक्ट नबर मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्सिन में दे दिया है तो आप उनसे कॉंटाक्ट करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं अगर आप हमारे चानल को पहनी बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सुचना आपको दोस्तों इस वीडियो में इतना है मुईत करता हूँ कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहींने बिजनेस आइडियास पूंचे सबसे पहले आपके